हेलो बच्चों, स्वागत है आपका Vivek Singh Classes में। प्यारे बच्चों, class 11th के physics में unit and Measurement chapter है, जिसका एक छोटा सा टॉपिक है Dimensional Analysis, विमीय विश्लेषण। बच्चों, इस वीडियो में हम लोग Dimensional Analysis को ही डिस्कस करेंगे। आप सभी लोगों ने क्लास 9th में एक छोटा सा टॉपिक पढ़ा था, unit, मात्रक। हमको पता है कुछ लोगों को याद होगा, कुछ लोग भूल रहे होंगे, तो हम लोग unit से स्टडी करना शुरू करेंगे, उसके बाद पढ़ेंगे Dimensional Analysis क्या होता है। प्यारे बच्चों, आपने पढ़ रखा होगा कि unit 3 टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट टाइप जो unit का होता है उसे कहते हैं फंडामेंटल unit, मूल मात्रक। फर्स्ट है फंडामेंटल unit, मूल मात्रक। ये जो मूल मात्रक होते हैं, फंडामेंटल unit होते हैं, वो 7 टाइप्स के होते हैं। और कौन-कौन से होते हैं? मीटर होता है, किलोग्राम होता है, सेकेंड होता है, केल्विन होता है, एम्पियर होता है, कैंडिला होता है और मोल होता है। ये टोटल इनका नंबर है 7, 1 2 3 4 5 6 और 7। बच्चे, ये metre, kilogram, second, kelvin, ampere, candela और मोल किसी न किसी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करने के लिए बनाए गए हैं। तो आपने ये भी पढ़ा होगा कि आखिर ये किसका किसका Measurement करते हैं, किसको किसको मापते हैं, तो जरा उसे भी याद कर लो। ये जो मीटर है वो लेंथ के Measurement के लिए है, किलोग्राम मास के Measurement के लिए है, सेकेंड टाइम के Measurement के लिए है, केल्विन टेम्परेचर के Measurement के लिए है, एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट वैद्युत धारा के Measurement के लिए है, कैंडिला ल्यूमिनस इंटेंसिटी प्रदीपन तीव्रता और मोल क्वांटिटी ऑफ मैटर के Measurement के लिए है। क्वांटिटी ऑफ मैटर यानी कि पदार्थ की मात्रा। प्यारे बच्चों, ये जो unit है ये जिस जिस क्वांटिटीज को मेजर करते हैं, जैसे length, mass, time, temperature, electric current, luminous intensity और क्वांटिटी ऑफ मैटर, इन पूरे क्वांटिटीज को कहा जाता है फंडामेंटल क्वांटिटीज। तो ये हैं Fundamental quantities. Seven types of हो गए unit और सेवन टाइप्स ऑफ हो गए क्वांटिटीज, फिजिकल क्वांटिटीज। प्यारे बच्चों, आपने ये इतना तो एक्सपीरियंस आपको होगा ही कि इसके अतिरिक्त, इन सेवन यूनिट्स के अतिरिक्त भी बहुत सारे unit हम लोग डेली physics में यूज करते हैं, जैसे वेलोसिटी का मीटर पर सेकेंड वगैरह वगैरह, उसे हम लोग कहते हैं derived unit। In seven types of unit के अतिरिक्त जितने भी unit हैं जिसको इसके हेल्प की सहायता से हम बनाते हैं, निकालते हैं, उसे कहते हैं डिराइव्ड unit। तो सेकंड टाइप ऑफ unit है डिराइव्ड unit, व्युत्पन्न मात्रक। इनका डिफिनीशन क्या होता है? फंडामेंटल unit की सहायता से जिन unit को बनाते हैं उन unit को कहते हैं डिराइव्ड unit। ऐसे unit जिसका निर्माण फंडामेंटल unit के सहायता से होता है उसे कहते हैं डिराइव्ड unit, व्युत्पन्न मात्रक। बच्चों, डिराइव्ड unit की संख्या निश्चित नहीं होती। जिस तरह से फंडामेंटल unit केवल साइट, अ, सेवन टाइप्स के होते हैं, ऐसा ये फिक्स नहीं होते हैं, इसकी संख्या बहुत ही ज्यादा होती है क्योंकि क्वांटिटीज ही बहुत ज्यादा है, फिजिकल क्वांटिटीज। ठीक, तो चलो छोटा सा एक unit लिखते हैं। जैसे आपने पढ़ा होगा unit ऑफ वेलोसिटी, चाल का मात्रक, सभी बच्चों को याद होगा, मीटर पर सेकेंड। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं metre second to the power minus one. ये माइनस वन कहां से आ गया? किस, ये जो सेकेंड नीचे लिखा हुआ है ना, इसको जब ऊपर से नीचे से ऊपर की तरफ आप ले जाओगे तो जो भी पावर होगा उसका साइन चेंज कर दोगे तो सेकंड का पावर प्लस वन है, नीचे से ऊपर ले जाओगे तो उसका पावर माइनस वन हो जाएगा, second to the power minus one. ऐसे कोई और भी सोचो, जैसे होता है unit ऑफ मान लो वॉल्यूम, आयतन का मात्रक। तो ऐसे बहुत सारे डिराइव्ड क्वांटिटीज होंगी, फिजिकल क्वांटिटीज होंगी, जिसका unit हम इन सेवन unit के हेल्प की सहायता से कैलकुलेट करते हैं। ये सभी unit कहलाएंगे डिराइव्ड unit। बच्चों अब फोकस करना, क्योंकि यहां से class 11th start होने जा रहा है। ये जो डिराइव्ड unit है, कोई भी डिराइव्ड unit यहां जो लिखे गए इसे या जो आप जानते हो कोई भी लिखो, वो सभी डिराइव्ड unit में फंडामेंटल unit का हेल्प लिया गया है। जैसे velocity of, sorry, unit of velocity में मीटर का हेल्प लिया गया और सेकंड का हेल्प लिया गया। Unit ऑफ वॉल्यूम में मीटर का हेल्प लिया गया, वो भी थ्री टाइम्स यूज किया गया। तो अगर आप ध्यान से देखो तो आपने ये देखा कि किसी भी ड्राइव्ड unit को लिखने के लिए फंडामेंटल unit पर कुछ पावर लगाए गए हैं। यहां पर मीटर का पावर प्लस वन, सेकंड का पावर माइनस वन, वॉल्यूम के केस में मीटर का पावर प्लस थ्री। तो कुछ ना कुछ पावर जरूर लगाए जाते हैं। ये जो पावर लगाए जाते हैं इसी पावर को ही कहते हैं डायमेंशन। बच्चों एक बार फिर से ध्यान से सुनना, डायमेंशन क्या होता है? किसी ड्राइव्ड unit में फंडामेंटल unit पर जो पावर लगाए जाते हैं, जो एक्सपोनेंट लगाए जाते हैं, जो घात लगाए जाते हैं, उसी घात को कहते हैं बीमा डायमेंशन। तो बीमा की डेफिनेशन क्या होगी? ड्राइव्ड unit व्युत्पन्न मात्रक को लिखने के लिए फंडामेंटल unit यानी कि मूल मात्रक पर जो पावर लगाए जाते हैं इसी पावर को कहते हैं डायमेंशन बीमा। यानी कि अगर हमको ये लिखना हो डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी तो कैसे लिखेंगे? डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी यानी कि चाल की बीमा। तो चाल के unit को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या-क्या यूज किया गया है? मीटर यूज किया गया है और सेकंड मीटर का पावर प्लस वन, सेकंड का पावर माइनस वन। तो क्या लिखा जाएगा डायमेंशन में? इक्वल टू वन, मीटर का पावर वन, तो जो पावर होगा वही डायमेंशन होगा। लेकिन वन किसका? मीटर का। और मीटर क्या मेजर करता है? लेंथ। तो लिखेंगे वन इन लेंथ, लंबाई में एक, और सेकंड में माइनस वन है, minus one in second. Second क्या मेजरमेंट करता है? टाइम, टाइम। तो बच्चों डायमेंशन जो पावर होता है उसी को डायमेंशन कहते हैं। तो मीटर का पावर वन था, मीटर मेजर करता लेंथ को, तो लिखेंगे डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी यानी कि चाल की बीमा is equal to one in length, लंबाई में एक, and minus one in time, क्योंकि इसका पावर माइनस वन है, समय में माइनस वन। बच्चों इस तरह लिखना थोड़ा सा असुविधाजनक है, कन्वीनियंट नहीं होता है और टाइम टेकिंग भी है, इसलिए थोड़ा सा शॉर्ट में इसे लिखने की कोशिश करते हैं। तो जहां कहीं भी हमको शॉर्ट फॉर्म लिखना होता है वहां पर हम उसके इंग्लिश वर्ड के अंग्रेजी का जो अक्षर होता है उसका फर्स्ट लेटर ही उसका सिंबल बना देते हैं। तो ऐसे ही डायमेंशन में भी हम करते क्या हैं, ये जिस क्वांटिटी को मेजर करता है unit ना, उस क्वांटिटी का फर्स्ट लेटर ही डायमेंशन का सिंबल बना दिया जाता है। यानी कि लेंथ जहां होगा वहां पर डायमेंशन का सिंबल हम लोग यूज करेंगे एल, मास जहां पर होगा वहां पर डायमेंशन का सिंबल लिखेंगे कैपिटल एम, टाइम जहां मेजरमेंट किया जाएगा वहां पर कैपिटल टी। अब बच्चों यहां पर टेम्परेचर भी तो कैपिटल टी से लिखा गया है, तो टेम्परेचर और टाइम दोनों का फर्स्ट लेटर सेम है, तो यहां पर लेटर चेंज कर देते हैं, थीटा यूज करते हैं, बस यही आपको एक याद रखना है। Otherwise L for length, M for mass, capital T for time, theta के लिए केवल याद रखना टेम्परेचर। नीचे जो थ्री क्वांटिटीज बच गई हैं, एम्पियर, कैंडिला और मोल, इनका जो unit है वही इनका डायमेंशनल सिंबल भी बना दिया जाता है, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट के लिए एम्पियर, कैंडिला ल्यूमिनस इंटेंसिटी के लिए सीडी ही है, और क्वांटिटी ऑफ मैटर के लिए जो डायमेंशनल सिंबल यूज किया जाता है वो है मोल। बच्चों ये जो लास्ट के दो हैं इनका बहुत यूज नहीं करते हैं, केवल फाइव ऐसे सिंबल हैं डायमेंशन के जिनका हम लोग ज्यादा यूज करते हैं। तो आते हैं यहां पर, ये जो लिखने की हम लोग कोशिश किए थे डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी यानी कि चाल की बीमा, one in length and minus one in time. अब इसको शॉर्ट फॉर्म में अगर लिखना चाहे तो कैसे लिखेंगे? लेंथ के लिए सिंबल बनाया गया एल, और डायमेंशन पावर होता है इसलिए पावर में लिख दिया गया वन, टाइम के लिए कैपिटल टी और इसका पावर माइनस वन, यानी कि इसका डायमेंशन आ गया L T power minus one velocity का। अब इसे हम डायमेंशन नहीं कहेंगे, इसे कहेंगे dimensional formula of velocity. Dimensional formula of velocity यानी कि वेग का बीमी सूत्र। एक बार फिर से दोहराओ, यल अगर लिखा होगा तो इसका मतलब लेंथ का Measurement होगा, capital M mass, capital T time, theta temperature, ampere A, candela के लिए सी डी और मोल क्वांटिटी ऑफ मैटर के लिए। तो बच्चों किसी क्वांटिटी का डायमेंशनल फार्मूला हम कैलकुलेट कर सकते हैं अगर उस क्वांटिटी का फार्मूला पता हो। जैसे अगर हमको डायमेंशनल फार्मूला एरिया का कैलकुलेट करना है, फर्स्ट आपके बुक में बहुत सारे क्वांटिटीज का डायमेंशनल फार्मूला लिखा होगा, एक बार उन सबको कैलकुलेट कर लेना, याद मत करना, कैलकुलेट कर लेना अवश्य। तो अगर आपको एरिया का डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट करना है तो जैसा हमने आपसे कहा कि जिस क्वांटिटी का डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट करना होता है सबसे पहले उसका फार्मूला सोचो। तो एरिया का फार्मूला, एरिया के बहुत सारे फार्मूले हैं, कोई फार्मूला आप सोच लो। तो एरिया का जो फार्मूला है लेंथ इनटू ब्रेथ, इसलिए dimensional formula D F dimensional formula for area is equal to, इसमें कौन कौन सी क्वांटिटी है उसका डायमेंशन सिंबल लिखो। लेंथ इनटू ब्रेथ, लेंथ का डायमेंशनल सिंबल है एल, ब्रेथ, ब्रेथ का डायमेंशनल सिंबल वो भी एल होगा क्योंकि वो भी तो एक प्रकार की लेंथ ही है। जिस किसी क्वांटिटी को आप स्केल से मेजर कर ले सकते हो, स्केल से नाप सकते हो, सब लेंथ की कैटेगरी में है, ठीक। तो ब्रेथ को भी हम स्केल से नाप सकते हैं, इसलिए उसे भी लेंथ ही मानेंगे, उसका भी डायमेंशनल सिंबल एल होगा। तो dimensional formula for area is equal to हो जाएगा एल स्क्वायर। बच्चों कोई जरूरी नहीं है कि आप इसी फार्मूले का यूज करो, आप किसी भी फार्मूले का यूज कर सकते हो उस क्वांटिटी के डायमेंशनल फार्मूले को कैलकुलेट करने के लिए। डायमेंशनल फार्मूला सेम ही आएगा, क्वांटिटी अगर सेम है तो फार्मूला चाहे डिफरेंट ही रखो। जैसे अगर किसी को यह याद आ रहा हो कि डायमेंशनल फार्मूला एरिया का जो है वो इस फार्मूले से ना निकालें, हम पाई आर स्क्वायर से निकालें तो क्या होगा। तो पाई एक नंबर है, अभी बताया कि नंबर का कोई डायमेंशन नहीं होता है तो इसका कोई डायमेंशन नहीं लिखा जाएगा। आर रेडियस है, रेडियस एक लेंथ होता है सेंटर से सरकमफ्रेंस के पॉइंट के बीच का, तो इसका डायमेंशनल सिंबल एल हो जाएगा, एल स्क्वायर। कोई भी फार्मूला ऑफ एरिया का यूज करोगे उसका डायमेंशनल फार्मूला सेम आएगा। बच्चों यहां पर अभी तक हमने आपको यह नहीं बताया कि आखिर डायमेंशनल फार्मूला के लिखने में बड़ा ब्रैकेट क्यों यूज करते हैं, इस तरह का ब्रैकेट क्यों लगाते हैं। मैथ में या साइंस में जहां कहीं भी फिक्स हो जाता है, जहां कहीं भी कांस्टेंट चीजें हो जाती, वहां पर हम बड़ा ब्रैकेट यूज करते हैं। यानी कि फार्मूला आप चाहे जो यूज करिए, क्वांटिटी का डायमेंशनल फार्मूला फिक्स हो जा होता है, इसलिए इसे हमेशा बड़े ब्रैकेट के अंदर रखते हैं। ठीक, इस कैरेक्टर को स्पेसिफिक नेचर ऑफ डायमेंशन कहते हैं, डायमेंशन का विशिष्ट गुण कहते हैं कि फार्मूला चाहे जो आप यूज करो डायमेंशनल फार्मूला सेम आएगा। ठीक, तो चलो अब किसी भी फार्मूले से आप कैलकुलेट करना। आपको अगर वॉल्यूम कैलकुलेट करना है, वॉल्यूम का डायमेंशनल फार्मूला कुछ तो आपको तुरंत याद हो जाएगा। तो वॉल्यूम का फार्मूला होता है length into breadth into height. Dimensional formula for volume, ये जो कैपिटल डी कैपिटल एफ लिख रहे हैं इसका मतलब डायमेंशनल फार्मूला मतलब आयतन का बीमीय सूत्र, हिंदी में आयतन का बीमीय सूत्र, क्षेत्रफल का बीमीय सूत्र। लेंथ का सिंबल कैपिटल एल, ब्रेथ भी कैपिटल एल, हाइट भी कैपिटल एल से रिप्रेजेंट होता है, यानी कि हो जाएगा एल क्यूब। थर्ड डेंसिटी, घनत्व, इसके लिए जो फार्मूला यूज होता है वो होता है mass equal to volume into density. ये जो स्मॉल डी से लिखा गया है वो है डेंसिटी का प्रेजेंटेशन। डेंसिटी को डी से या रो से भी लिखते हैं। ये नया जो सिंबल है आपके लिए वो है रो, डी कॉमन सा सिंबल है। डेंसिटी डी से भी रिप्रेजेंट होता है और रो से भी रिप्रेजेंट होता है। बच्चों अभी हमने आप सबको समझाया कि जिस क्वांटिटी का डायमेंशनल फार्मूला लिखना होता है सबसे पहले उसका फार्मूला चाहिए। यहां पर यह फार्मूला मास का लिखा हुआ है, जबकि हमको फार्मूला, जबकि हमको डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट करना है डेंसिटी के लिए। तो इस फार्मूले से आप डेंसिटी की वैल्यू पहले कैलकुलेट करो, यानी कि डेंसिटी इज इक्वल टू हो जाएगा मास डिवाइडेड बाय वॉल्यूम। इतना तो मैथ आता ही है। तो dimensional formula of density is equal to mass capital M, volume का एल पावर थ्री, यानी कि हो जाएगा M L power minus three, M L power minus three. Fourth velocity या स्पीड, तो वेलोसिटी का फार्मूला होता है डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, डिस्प्लेसमेंट विस्थापन बटे समय, स्पीड में यहीं पर दूरी हो जाता है, डिस्टेंस हो जाता है। दोनों को आप स्केल से मेजर करते हो, बस ये है कि ये वेक्टर क्वांटिटी है और ये स्केलर क्वांटिटी है। इसके बारे में हम लोग डिटेल पढ़ेंगे वेक्टर वाले चैप्टर में। तो वेलोसिटी का निकालो, dimensional formula of velocity is equal to या speed is equal to distance, distance length हो गया, टाइम कैपिटल टी, सॉल्व कर लो, L T power minus one. Acceleration, एक्सेलरेशन, त्वरण आपने पढ़ रखा होगा, acceleration equal to rate of change of velocity, वेग परिवर्तन के दर को त्वरण कहते हैं। तो इसका डायमेंशनल फार्मूला क्या होगा? Of acceleration is equal to velocity by time. Velocity का dimensional formula L T power minus one और टाइम के लिए टी, टी को शिफ्ट करो ऊपर की तरफ तो हो जाएगा माइनस वन, एक माइनस वन ऑलरेडी है, यानी कि टोटल हो गया L T power minus two. बच्चों इतना नोट करो, मिटा रहे हैं इसे। अब चलो कैलकुलेट करते हैं डायमेंशनल फार्मूला ऑफ फोर्स। इसका भी फार्मूला आपको याद होगा, force is equal to mass into acceleration, therefore dimensional formula of force is equal to mass capital M, acceleration निकाल चुके हो, L T power minus two हो जाएगा M L T power minus two. इसको याद रखिएगा, जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज हैं मोस्टली उसमें फोर्स का यूज किया जाता है, इसलिए इस डायमेंशनल फार्मूला को आप याद रखोगे तो आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो बड़े डायमेंशनल फार्मूला के कैलकुलेशन में। बच्चों फोर्स जब आपने निकाल लिया तो आप कैलकुलेट कर सकते हो वर्क भी। चलो जल्दी से वर्क भी निकाला जाए। वर्क के लिए होगा फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, तो dimensional formula of work is equal to हो जाएगा फोर्स के लिए M L T power minus two और डिस्प्लेसमेंट एल। डिस्प्लेसमेंट दूरी, दूरी को भी आप स्केल से मेजर करोगे, जिसको इस स्केल से मेजर करोगे वो सब लेंथ की कैटेगरी में आएगा, तो एल टोटल हो जाएगा M L square T power minus two. L यहाँ है, एल यहाँ है, मल्टीप्लाई करते समय पावर ऐड हो जाते हैं, पावर वन पावर वन, टोटल हो गया पावर टू। बच्चों ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट डायमेंशन है, इसको भी याद रखिएगा। ये जो वर्क का डायमेंशनल फार्मूला है, आप कोई भी एनर्जी के बारे में सोचो, kinetic energy, potential energy, heat energy, किसी भी एनर्जी के बारे में सोचो, सभी का डायमेंशनल फार्मूला यही आएगा।
क्यों ऐसा हम कह रहे हैं? क्योंकि work is energy and energy is work, कार्य ही ऊर्जा है और ऊर्जा ही कार्य है। तो अगर कार्य एनर्जी है, वर्क एनर्जी है, तो एनर्जी का भी डायमेंशनल फार्मूला यही आना चाहिए। अगर आपको विश्वास ना हो, जैसा नहीं करना चाहिए टीचर पर, एक साइंस के स्टूडेंट का, उसके हर बात को क्रॉस चेक करना चाहिए, करके देखना चाहिए कि कहा जो जा रहा है या जो लिखाया जा रहा है वो सही है या गलत। तो जरा क्रॉस चेक करके देखो कि क्या सच में जो वर्क का डायमेंशनल फार्मूला है वही एनर्जी का भी डायमेंशनल फार्मूला होगा। तो बच्चों अगर आप कैलकुलेट करो काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा, तो चलो कैलकुलेट करते हैं। काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर। तो काइनेटिक एनर्जी का डायमेंशनल फार्मूला क्या हो जाएगा? नंबर का कोई डायमेंशन होता नहीं है, वन बाई टू का कोई डायमेंशनल फार्मूला नहीं होगा। मास के लिए कैपिटल एम, वेलोसिटी का अगर याद आ रहा हो, नहीं तो नोट करे होगे तो देखना है L T power minus one whole square है। टोटल सॉल्व करोगे तो हो जाएगा M L square T power minus two, minus one का टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू हो जाएगा। पावर के ऊपर पावर है तो पावर का मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो जरा मैच करके देखो, M L square T power minus two, तो जो काइनेटिक एनर्जी का डायमेंशनल फार्मूला आया वही वर्क आया। ऐसे अगर आप पोटेंशियल एनर्जी निकालो तो U equal to M G H, dimensional formula for U equal to dimensional formula for M, mass के लिए capital M, G acceleration due to earth है, पृथ्वी के कारण गुरुत्वीय त्वरण जो होता है वो है, तो ये एक तरह का त्वरण एक्सेलरेशन है, तो L T power minus two, height L, total solve करोगे तो फिर से आपको मिलेगा M L square T power minus two. इसीलिए जितना भी एनर्जी होगी उन सभी एनर्जीज का डायमेंशनल फार्मूला वर्क के डायमेंशन फार्मूला के सिमिलर ही होगा, क्योंकि वर्क इज एनर्जी या एनर्जी इज वर्क। ओके, तो वर्क का अगर आपको याद है तो आप एनर्जी जहां कहीं भी होती है उन सब का डायमेंशनल फार्मूला लिख सकते हो। बच्चों बल आघूर्ण एक फिजिकल क्वांटिटी होता है, टार्क, बल आघूर्ण टार्क, इसका भी डायमेंशनल फार्मूला वर्क के ही जैसा होता है। इसको टो से रिप्रेजेंट करते हैं, फोर्स इनटू डिस्टेंस यह भी होता है, तो फोर्स इनटू डिस्टेंस फार्मूला सेम है तो फिर डायमेंशनल फार्मूला भी सेम आएगा। तो अगर आप वर्क को याद करे हो, वर्क का डायमेंशनल फार्मूला याद करे हो तो कहां कहां यूज कर सकते हो? एनर्जीज के डायमेंशनल फार्मूला में यूज कर सकते हो नंबर वन, टॉर्क के यानी कि बल आघूर्ण के डायमेंशनल फार्मूला में यूज कर सकते हो। तो एक फार्मूला आपको दो जगह पर और भी यूज कर सकते हैं, एनर्जी की जगह पर भी और टॉर्क की जगह पर, बल आघूर्ण की जगह पर भी। तो दो नोट करिए। पावर, पावर का फार्मूला भी आपको याद होगा, W by T, W work, T time rate. तो P का डायमेंशनल फार्मूला क्या हो जाएगा? पावर का, वर्क का dimensional formula M L square T power minus two, time के लिए T, M L square T power minus two, और नीचे से ऊपर की तरफ टी को आप शिफ्ट करोगे तो टी का पावर प्लस वन है, माइनस वन हो जाएगा। ये दोनों सॉल्व करो तो टी का टोटल पावर हो जाएगा minus three M L square T power minus three power. तो बच्चों चलिए कैलकुलेट किया जाए डायमेंशनल फार्मूला फॉर फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति का डायमेंशनल फार्मूला। फ्रीक्वेंसी आवृत्ति, फ्रीक्वेंसी को एन या न्यू, एन से रिप्रेजेंट करते हैं, न्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। N frequency equal to one by time period. तो फ्रीक्वेंसी का dimensional formula, dimensional formula of frequency N is equal to हो जाएगा वन बाई टाइम, टाइम के लिए सिंबल है डायमेंशन का capital T, T power minus one. बच्चों यही जो डायमेंशनल फार्मूला फ्रीक्वेंसी का है वही ओमेगा एक क्वांटिटी होती है एंगुलर वेलोसिटी, कोणीय वेग, दोनों का सेम डायमेंशनल फार्मूला आता है। ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं, ओमेगा का फार्मूला होता है two pi by T, two एक नंबर है, पाई एक नंबर है, तो इसका कोई डायमेंशन होगा नहीं। तो dimensional formula of angular velocity is equal to हो जाएगा वन बाई कैपिटल टी। ये वन कहां से आया? नंबर का कोई डायमेंशन नहीं होता है तो इसका डायमेंशनल फार्मूला नहीं लिखेंगे, बचेगा केवल टी, टी का हो गया टी, तो जो फ्रीक्वेंसी का डायमेंशनल फार्मूला होता है वही एंगुलर वेलोसिटी का भी डायमेंशनल फार्मूला होता है। बच्चों जरा प्लैंक कांस्टेंट कैलकुलेट करो, ये आप लोगों के लिए नया होगा। प्लैंक कांस्टेंट का डायमेंशनल फार्मूला, प्लैंक नियतांक, इसको स्मॉल एच से डिनोट करते हैं और इसको जिस फार्मूले से हम लोग कैलकुलेट करेंगे वो फार्मूला प्लैंक ने ही दिया था। वो फार्मूला था इक्वल टू एच न्यू, यही फ्रीक्वेंसी वाला न्यू, एच न्यू। तो आपको यह समझाएं कि जिस क्वांटिटी का डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट करना होता है पहले उसकी वैल्यू निकालो। तो पहले आप एच की वैल्यू निकाल लो, H equal to E by nu. यहां पर हम आपको ई नहीं बताया क्या है, ई है एनर्जी, न्यू है फ्रीक्वेंसी। तो एनर्जी का डायमेंशनल फार्मूला अभी समझाया कि एनर्जी वही वर्क है, M L square T power minus two. Frequency का हो गया टी पावर माइनस वन। तो एच का डायमेंशनल फार्मूला हो जाएगा, dimensional formula of Planck constant is equal to T power minus one को आप लोग नीचे से ऊपर की तरफ शिफ्ट करोगे तो प्लस वन हो जाएगा और ये दोनों सॉल्व करोगे तो हो जाएगा M L square T power minus one, minus two plus one solve करोगे तो माइनस वन बचेगा। ये हो गया dimensional formula for Planck constant, इसको याद रखिएगा। जरा एंगुलर मोमेंटम कैलकुलेट करो, एंगुलर मोमेंटम, इसको एल से रिप्रेजेंट करते हैं और एल इक्वल टू होता है एम वी आर। तो अगर हम लिखना चाहें dimensional formula for L angular momentum तो हो जाएगा mass M velocity L T power minus one और आर डिस्टेंस रेडियस के लिए है, तो टोटल हो जाएगा M L square T power minus one. बच्चों इन दोनों डायमेंशनल फार्मूला को मिला करके देखो, एक साल क्वेश्चन आया हुआ है कि प्लैंक कांस्टेंट का डायमेंशनल फार्मूला किसके सिमिलर होता है। एच का जो डायमेंशनल फार्मूला आया हुआ वो किसके सिमिलर होता है, तो एंगुलर मोमेंटम के सिमिलर, दोनों के फार्मूले डायमेंशनल फार्मूले सेम होते हैं। तो जो एंगुलर मोमेंटम का डायमेंशनल फार्मूला होता है वही प्लैंक कांस्टेंट का भी डायमेंशनल फार्मूला होता है।
इसको भी नोट कर लीजिए। और याद जैसा बोले, याद आपको बिल्कुल नहीं करना, आप फार्मूला याद रखो, धीरे धीरे आप यूज करते करते डायमेंशनल फार्मूला याद कर ले जाओगे, ठीक है। तो इसे नोट करिए। फिर अगला देखा जाए तो बच्चों एक और डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट कर लो, Boltzmann constant. Boltzmann constant energy equal to three by two K T, जहां पर ये जो के है यही बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, इसी का आपको डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट करना है। टी है टेम्परेचर, ध्यान रखना फर्स्ट टाइम जितना भी हम लोग डायमेंशनल फार्मूला डिस्कस किए उसमें से फर्स्ट टाइम टेम्परेचर यूज कर रहे हैं, अभी तक टी फॉर टाइम यूज कर रहे थे, तो कंफ्यूजन ना हो। इस वाले फार्मूले में जो टी है वो टी टाइम को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, टी टेम्परेचर को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ई है एनर्जी। तो के का आपको डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट करना है, तो के की वैल्यू कैलकुलेट करो two E by three T. तो dimensional formula of Boltzmann constant is equal to, number का नहीं होता है कोई डायमेंशन, एनर्जी का M L square T power minus two, यहां पर थ्री लिखा हुआ नंबर का नहीं होता है, लेकिन टी यहां टाइम नहीं टेम्परेचर है, टेम्परेचर के लिए थीटा, तो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के लिए हो जाएगा M L square T power minus two theta power minus one. Coefficient of viscosity, coefficient of viscosity, श्यानता गुणांक, इसको कैलकुलेट करने के लिए formula F equal to six pi eta R V. ये जो बच्चों ईटा है ना, जो ऐसे एन जैसा है, ईटा है, यही है कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी का सिंबल, श्यानता गुणांक का सिंबल। तो जिसका आपको डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट करना हो सबसे पहले उसकी वैल्यू निकालो, F by six pi R V. तो dimensional formula of coefficient of viscosity equal to dimensional formula of force, force के लिए हो जाएगा M L T power minus two, number का कोई डायमेंशनल फार्मूला नहीं होता तो सिक्स का कुछ नहीं होगा, पाई का कुछ नहीं होगा, आर रेडियस है एल, वी वेलोसिटी है L T power minus one, one L से one L cancel, M L power plus one है, ऊपर की तरफ ले चलोगे माइनस वन होगा, टी का पावर माइनस टू और टी का पावर ये नीचे से ऊपर जाएगा टी, तो पावर प्लस वन होगा, टोटल हो जाएगा M L power minus one T power minus one, coefficient of viscosity का डायमेंशनल फार्मूला। बच्चों एक और पढ़ लो, फिर इसके बाद इसका यूज पढ़ते हैं, लेकिन हाँ इतना याद नहीं रखना है और इतना ही नहीं पढ़ना है, जितना आपके बुक में है वो सभी डायमेंशनल फार्मूला आपको एक बार जरूर कैलकुलेट कर लेना है। और फिर जो जिस जिस डायमेंशनल फार्मूला का ज़्यादा यूज होगा क्वेश्चन को सॉल्व करने में उसका आपको याद कर लेना है, ठीक है। तो अब लास्ट हम लोग डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट करने चल रहे हैं, कैपिटल जी, याद आया कैपिटल जी, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, जो कि एक यूनिवर्सल कांस्टेंट है, dimensional formula for capital G. आपने फार्मूला पढ़ा होगा, F equal to G M one M two by R square, तो जी इक्वल टू हो जाएगा F R square by M one M two. Capital G का dimensional formula of capital G, force M L T power minus two, radius या दोनों जो ऑब्जेक्ट है, दोनों जो वस्तु है उनके बीच का डिस्टेंस, तो L, L square, mass M, another mass another M, M से एम कैंसिल हो जाएगा एम पावर माइनस वन, ये प्लस वन है, ऊपर की तरफ शिफ्ट किए माइनस वन, एल टोटल हो गया, एल का पावर थ्री और टी का पावर माइनस टू। तो बच्चों इस तरह से आप सभी लोगों ने ये कैलकुलेट करना सीखा। हम याद करने के लिए बार-बार नहीं कह रहे हैं, आपने सीखा कि अगर आपको फार्मूला पता हो तो आप डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट कर सकते हो। बच्चों ये जो सिंबल था याद करो, जो सिंबल था एल, जो सिंबल बनाया गया एम, जो सिंबल बनाया गया टी, जो सिंबल बनाया गया थीटा, जो सिंबल बनाया गया सी डी, जो सिंबल बनाया गया था डायमेंशन में मोल, ये सारे सिंबल जो बनाए गए थे वो सभी सिंबल किस आधार पर बनाए गए थे? क्यों लेंथ के लिए डायमेंशनल फार्मूला यल ही लिखा गया था, क्यों मास के लिए यम ही लिखा गया था, क्या हम समझाए थे हम आपको? हमने आपको ये समझाया था कि जो उनका स्पेलिंग है उसका पहला वर्ड ही उसके डायमेंशनल सिंबल को रिप्रेजेंट करता है। तो लेंथ के लिए यल था, मास के लिए यम था, टेम्परेचर के लिए थोड़ा सा चेंज हुआ था, चूंकि टाइम और टेम्परेचर दोनों सिमिलर हो गए थे तो टाइम के लिए कैपिटल टी और टेम्परेचर के लिए थीटा बनाया गया। बच्चों अब आ, चलो क्वेश्चन थोड़ा सा सॉल्व करते हैं। हम आपको दो सवाल समझाने चल रहे हैं और ये दोनों सवाल NEET में पूछे गए और यूपी बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड में भी आए हुए हैं।
कह रहा है कि अगर आप डायमेंशनल फार्मूले के कॉन्सेप्ट को ही बदल दो, मतलब हम लोग ये मान करके चल रहे हैं कि लेंथ फंडामेंटल था, मास फंडामेंटल था, उनकी जगह पर किसी और को फंडामेंटल बना लो, ठीक। तो क्वेश्चन ये है कि आप फोर्स, लेंथ और टाइम को, फोर्स, लेंथ और टाइम को फंडामेंटल unit बना दो। किसको किसको बना लो? फोर्स को, लेंथ को और टाइम को। ये जो तीनों हैं इसको आप बना दो फंडामेंटल unit, यानी कि मूल मात्रक। मान लो यही तीन ही मूल मात्रक हैं, तो अगर इन तीन को मूल मात्रक बना दिया जाए, फंडामेंटल unit बना दिया जाए, तो जो मास है उसका डायमेंशनल फार्मूला क्या होगा? पहले क्वेश्चन को बड़े ध्यान से समझना, ठीक, और याद मत करना, बार-बार आपसे रिक्वेस्ट है, आप याद करने के पीछे पड़ोगे तो physics आपको कठिन लगेगी, कितना याद करोगे। तो केवल आप क्वेश्चन को लगाने का ढंग देखो। कह रहा है कि फोर्स, लेंथ और टाइम को अगर फंडामेंटल unit मूल मात्रक बना दिया जाए तो मास का डायमेंशनल फार्मूला क्या होगा। तो जैसा अभी आपको समझा रहे थे कि डायमेंशनल सिंबल लिखने के लिए जो स्पेलिंग होती है उसका फर्स्ट लेटर ही उसका डायमेंशनल का रिप्रेजेंटेशन करता है, डायमेंशन का रिप्रेजेंटेशन होता है। जैसे याद करो लेंथ के लिए एल यूज किया गया, लेकिन लेंथ के लिए एल कब यूज किया गया था? जब लेंथ फंडामेंटल unit था। तो अब कह रहा पूरा कॉन्सेप्ट ट्विस्ट करो, पूरा कॉन्सेप्ट खत्म करो, नया बनाओ। नया ये है कि फोर्स फंडामेंटल unit हो जाए, लेंथ फंडामेंटल unit हो जाए और टाइम फंडामेंटल unit हो जाए। तो चलो, अगर फोर्स फंडामेंटल unit है तो फोर्स का डायमेंशनल फार्मूला क्या हो जाएगा? Is equal to F. थोड़ा दिमाग चकराए मत, क्योंकि अभी कुछ देर पहले आपको यह समझाए हैं कि फोर्स का dimensional formula M L T power minus two होता है, यही तो बताए हैं, और यही सही भी है। क्यों ऐसा हो रहा है और क्यों एफ लिखा जा रहा है? क्योंकि बच्चों यहां पर यह फार्मूला तब सही है जब आप मास, लेंथ और टाइम को फंडामेंटल मान करके चले हो। तो ये कह रहा मास को गोली मारो, मास को हटाओ। अब आप नया कॉन्सेप्ट लो, फोर्स, लेंथ और टाइम फंडामेंटल unit मानो, तब मास का डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट करो। तो जिसको आप डायमेंशन, जिसको आप फंडामेंटल unit बना देते हो उसका डायमेंशनल फार्मूला उसके स्पेलिंग का फर्स्ट लेटर होता है, यही रूल है। तो फोर्स का spelling F O R S, F O R C E, F से शुरुआत होता है तो एफ। उसी तरह से length, dimensional formula of length, इसके लिए एल हो जाएगा, और डायमेंशनल फार्मूला ऑफ टाइम, केवल यही तीन ही हमारे पास क्वेश्चन के अकॉर्डिंग फंडामेंटल unit है। तो आपको मास का कैलकुलेट करना है। बच्चों फार्मूला सोचो, ऐसा फार्मूला जिसमें मास आता हो, जो आपसे क्वेश्चन किया गया हो वो क्वांटिटी आए और ये सभी क्वांटिटीज आए। तो मास और फोर्स में तो वेल नोन एक फार्मूला है, सभी बच्चे जानते हैं, force is equal to mass into acceleration. लेकिन अब आपके पास इस फार्मूले में फोर्स दिख रहा है, मास दिख रहा है, कैलकुलेट करना है, एक्सेलरेशन नहीं है। तो एक्सेलरेशन की जगह पर आपको लेंथ और टाइम लाना पड़ेगा। सोचो एक्सेलरेशन की जगह पर लेंथ और टाइम कैसे आएगा? तो एक्सेलरेशन का फार्मूला होता है rate of change of velocity, यानी कि वेग परिवर्तन का दर। अब देखो यहां पर वेलोसिटी आ गया, टाइम तो मिल गया, चलो टाइम भी हो गया। तो जो वेग है, वेलोसिटी है, क्या उसे हम लेंथ में कन्वर्ट कर सकते हैं? आप सब लोग जानते हो कि velocity is equal to distance by time. Distance by time यहां पर रख दें तो क्या हो जाएगा, एम डिस्टेंस बाय टाइम, और नीचे एक टाइम और है डेल्टा टी वाला, ये तो दोनों टाइम का स्क्वायर हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो M D by T square. फिर से देखो क्या किया गया, जिस किसी भी क्वांटिटी के बारे में डायमेंशन निकालने के लिए कहा जाए सबसे पहले उसे फार्मूला में लाना होगा। फोर्स का फार्मूला मास इंटू एक्सेलरेशन, लेकिन एक्सेलरेशन है ही नहीं मेरे पास, केवल थ्री फिजिकल क्वांटिटी है इसके अकॉर्डिंग। तो एक्सेलरेशन की जगह पर एक्सेलरेशन का फार्मूला लिखिए, rate of change of velocity. Velocity नहीं है तो वेलोसिटी की जगह लिखिए डिस्टेंस अपॉन टाइम, दूरी बटे समय। नीचे एक टाइम था, एक टाइम और मिल गया तो टाइम का स्क्वायर हो गया। अब मास का आपको कैलकुलेट करना है तो mass equal to force into T square by D, इसलिए मास का डायमेंशनल फार्मूला हो जाएगा, dimensional formula of mass is equal to F का तो एफ ही था, टाइम का टी था, टी स्क्वायर, और डिस्टेंस, डिस्टेंस तो लेंथ ही होता है ना, तो एल यानी कि हो जाएगा F L power minus one T square. ये हो गया नया मास का डायमेंशनल फार्मूला, वो भी कब, जब इन तीनों को फंडामेंटल unit बना लिया जाए तब।
तो देखो किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, ये कंपटीशन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो बच्चों इसी क्वेश्चन की तरह एक क्वेश्चन और है, तो अगर आपको क्वेश्चन आपको आ रहा होगा तो मेरे साथ साथ लगा लीजिएगा, अगर नहीं आ रहा है तो उस कारण को ढूंढिए कि क्यों नहीं लगा पा रहे हैं, समझने की कोशिश करिए, फिर दोनों क्वेश्चन को लगाने की कोशिश करिएगा। तो अगला क्वेश्चन ये है, सिमिलर वही क्वेश्चन है कि अगर वेलोसिटी, फोर्स और टाइम फंडामेंटल unit बना दिया जाए तो एनर्जी का डायमेंशनल फार्मूला क्या होगा? Velocity, force and time. Velocity, force और टाइम को फंडामेंटल unit बना दिया जाए तो आपको एनर्जी का डायमेंशनल फार्मूला कैलकुलेट करना है। तो जिनको फंडामेंटल unit बनाया जाता है उसका डायमेंशनल फार्मूला लिखने का रूल क्या है कि जो फंडामेंटल unit होते हैं उसके स्पेलिंग का फर्स्ट लेटर ही होता है। तो velocity, dimensional formula of velocity इसका हो जाएगा v, चूंकि v को बना दिया गया fundamental unit. Dimensional formula of force इसके लिए हो जाएगा F, dimensional formula of time इसके लिए हो जाएगा T। आपको कैलकुलेट करना है एनर्जी, तो एनर्जी के लिए कोई भी फार्मूला याद आ रहा हो वो लिख दो। जैसे एनर्जी के लिए आपको आइंस्टीन फार्मूला याद आ रहा हो तो वो भी यूज कर लो। आपको ये भी याद आ रहा होगा कि वर्क is energy, तो एनर्जी की जगह अगर हम वर्क का फार्मूला लगाएं तो भी वही आएगा, डिस्प्लेसमेंट। कोई भी यूज करो, सबसे डायमेंशन की वैल्यू सेम आती है। अब इस पूरे जो थ्री क्वांटिटीज थी इसमें कहीं मास नहीं दिखाई दे रहा है, तो मास नहीं दिखाई दे रहा तो मास को चेंज करो फोर्स में। तो आप जानते हो न्यूटन का famous formula F equal to M into A, therefore M equal to हो जाएगा F by A, F by A C square. Force हो गया, सी वेलोसिटी हो गई ऑफ लाइट, ये जो ए है वो एसलेशन है, तो एसलेशन भी तो इसमें नहीं है, थ्री क्वांटिटीज ही यूज करनी है, तो एसलेशन की जगह लिख दे रहे हैं rate of change of velocity, acceleration का फार्मूला लगा दिए, टी ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, equal to F, delta T ऊपर गया, C square by delta V. देखो सारे क्वांटिटीज आ गए, फोर्स आ गए, टाइम आ गया, वेलोसिटी आ गया, ये भी वेलोसिटी है, सी भी वेलोसिटी ऑफ लाइट है। Therefore dimensional formula of energy इस नए कॉन्सेप्ट के अनुसार क्या हो जाएगा, फोर्स का एफ हो जाएगा चूंकि फोर्स फंडामेंटल unit है, टाइम के लिए टी हो जाएगा, वेलोसिटी चाहे लाइट की हो या किसी ऑब्जेक्ट की हो सबकी वेलोसिटी एल ही से रिप्रेजेंट होगी, सी स्क्वायर है तो एल स्क्वायर हो जाएगा बाई एल।
वेलोसिटी के लिए v, sorry यहां पर वेलोसिटी के लिए v, v square हो जाएगा, एक v से एक v cancel हो जाएगा तो हो जाएगा f T V। तो बच्चों इस तरह से ये जो फर्स्ट कह सकते हो लेसन का, एक्चुअली फर्स्ट लेसन नहीं सेकंड लेसन है, सेकंड लेसन का एक छोटा सा टॉपिक है डायमेंशनल फार्मूला या डायमेंशनल एनालिसिस, उसका दो क्वेश्चन हमने आपको समझाया। फिर से आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि आप डायमेंशन फार्मूले को याद नहीं करोगे, निकालोगे, कई बार निकालोगे, जो कॉमन यूज होगा उसे आप याद करोगे। बच्चों अगले वीडियो में हम लोग डायमेंशनल फार्मूले का यूज क्या होता है उसे पढ़ेंगे। तब तक के लिए उम्मीद करेंगे कि आप इन क्वेश्चन का, जो भी दो क्वेश्चन आपको समझाए हैं, इन क्वेश्चनों को रिपीट कर लेना। अगर कोई प्रॉब्लम आएगी तो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। और साथ ही साथ आपका होमवर्क इतना ही है कि आपके पास एनसीईआरटी की बुक या कोई भी बुक होगी, उस बुक में से जितना भी फार्मूला है उस फार्मूले के हेल्प से डायमेंशनल फार्मूला निकाल जरूर लीजिएगा। अदरवाइज आपको धीरे-धीरे कठिन लगेगा। ये स्टार्टिंग है बच्चों, अभी से तैयारी शुरू कर लेना। प्यारे बच्चों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।